धमतरी जिले में इन दिनों चोरी की घटनाएं बढ़ गई हैं। शातिर चोर सूने मकानों को अपना निशाना बनाकर वारदात को अंजाम दे रहे हैं। वहीं चोरी के एक मामले में कोतवाली पुलिस ने दो चोरों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से चोरी के गहने बरामद हुए। बताया जा रहा है कि धमतरी शहर के बठेनापारा निवासी प्रवीण चंद परिवार सहित घर में ताला लगाकर नकदी गया था। इस दौरान अज्ञात चोरों ने घर का ताला तोड़कर अलमारी में रखे करीब 90,000 रुपए कीमत के गहनों पर हाथ साफ कर दिया, जिसकी रिपोर्ट पर पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही थी। इस दौरान पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर सनेही सुरेश तिवारी और दीपक को हिरासत में लेकर पूछताछ की, जिस पर दोनों ने चोरी करना कबूल किया है। फिलहाल पुलिस दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
प्रवीण चंद इसार करके बठेना पारा का है। 21 तारीख की रात को नगरी गया हुआ था, तो इसके पड़ोसी ने इसको फ़ोन करके बताया कि तुम्हारे घर का ताला टूटा हुआ है। तो फिर सवेरे ये वापस आकर के इसने देखा तो अलमारी वगैरह टूटा हुआ था, गहने वगैरह इसके गायब थे। तो इसकी रिपोर्ट पे चोरी का अपराध दर्ज किया गया था। तो आसपास मौजूद जो सीसीटीवी फुटेज थे और मुखबिर को सक्रिय किया गया तो दो संदेहियों का नाम पता चला, जिसमें से एक है सुरेश तिवारी टिकरा पारा का और दूसरा है दीपक उर्फ बबलू साहू स्टेशन पारा का। इन लोगों का हिरासत में लेकर के विधिवत से पूछताछ की गई तो इनके द्वारा चोरी करना स्वीकार किया और नहर पार झाड़ी के किनारे सामान को रखना बताया। इनका मेमोरेंडम लेकर सामान जब्ती किया गया है, इनको गिरफ्तार करके न्यायिक रिमांड में भेजा गया है।